नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Kudrat organic farm में। दोस्तों, आज हम बताएँगे कि खाद को कैसे उतारा जाए, उसका सही तरीका क्या है। इस पूरी वीडियो को स्किप मत करना दोस्तों, क्योंकि इसमें खाद उतारने के पूरे प्रोसेस के बारे में बताया जाएगा दोस्तों। तो चलते हैं, शुरू करते हैं आज की वीडियो।
तो दोस्तों, सबसे पहले जैसे कि हमने ये बेडों को पत्तों से ढका हुआ था, आप जिस भी चीज़ से ढकते हो बेडों को, जैसे कि पुराल से, बोरियों से, या जैसे हमने ये पत्तों से ढका, तो सबसे पहले हम इनको उतार के दोस्तों एक हल्के तरीके से इसको पंजा लगाते हैं ताकि धूप लगे। और धूप लगने के बाद दोस्तों इनको जो केंचुआ है वो धीरे धीरे नीचे चला जाता है दोस्तों। तो हम ऐसे ये इस पंजी से हम पंजा लगाते हैं और साथ ही साथ जो दूसरे बेड हैं उनके ऊपर से केले के पत्तों को उतार देते हैं ताकि जो केंचुओं को धूप लगे और वो धीरे धीरे नीचे जाना शुरू कर दें। उसके बाद हम इसको ऐसी पंजी से पंजा लगा देते हैं ताकि इसको अच्छी तरह धूप लगे और केंचुआ धीरे धीरे नीचे जाता रहे। तो दोस्तों ये पंजी लगानी ज़रूरी है क्योंकि तभी आपका केंचुआ नीचे जाएगा और तभी आप खाद उतार पाओगे। तो आप सबसे पहले ऐसे ही बेडों को जो पत्ते हैं उनको उतार दें और साथ में एक ये हल्की सी पंजी लगा दें और साथ में जो थोड़ी सफाई कर दें दोस्तों, जैसे ये पत्ते थोड़े से गिर जाते हैं क्योंकि दो महीने लगातार हम पानी लगाते हैं इन बेडों को तो कुछ पत्ते गलकर इस पर गिर जाते हैं तो हम उसकी भी सफाई कर देते हैं ताकि साथ ही साथ वो पत्ते ऊपर से उतर जाए। और साथ ही साथ दूसरे बेडों को हम पंजा लगाते रहते हैं उतारने के बाद, पत्तों को उतारने के बाद पंजा लगाते हैं ताकि धूप लगे। और जो फालतू का कचरा है ऊपर या जो खाद नहीं बन पाई, मोटा गोबर है या पत्थर कंकड़ जो भी है, हम उनको पहले से उतार देते हैं हल्के तरीके से ताकि वो खाद में ना आए दोस्तों और खाद की एक क्वालिटी बनी रहे। तो इस प्रोसेस को हम पंजी से भी कर सकते हैं जैसे ये कर रहे हैं, और अपने हाथों से भी कर सकते हैं दोस्तों कि ऊपर ऊपर का जो ये उतार देना चाहिए। तो कुछ, क्योंकि गोबर में कुछ पौधों के बीज भी आ जाते हैं जिससे पौधे पनप जाते हैं, तो इनको भी निकाल दीजिए दोस्तों ताकि आपकी vermicompost की जो क्वालिटी है वो अच्छी हो। तो दोस्तों मैं दिखाता हूँ आपको कि हमारी vermicompost की क्वालिटी कैसी है। तो आप देख रहे होंगे कि ये बिल्कुल चाय पत्ती बन चुकी है दोस्तों, बिल्कुल चाय पत्ती की तरह हो चुकी है, महीन हो चुकी है। तो हमें कोई दिक्कत नहीं आई। देखिए ये क्वालिटी बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है क्योंकि हमने दो महीने लगातार पानी लगाया है और केंचुए अच्छी मात्रा में इसमें केंचुए छोड़े थे, तो क्वालिटी में कोई भी हमें दुविधा नहीं है। और जैसे जैसे दोस्तों धूप लगती जाती है, केंचुआ नीचे जाता है, तो हम ऊपर से इसको उतार लेते हैं। जैसे आप ये देख रहे हो भाई साहब उतार रहे हैं, तो ऊपर ऊपर से collect कर लेते हैं। अगर थोड़े बहुत पत्ते इसमें या पुराल के पत्ते आ भी जाए तो वो भी बहुत अच्छे होते हैं खाद में, क्योंकि वो खाद में गलकर पोटाश का काम करते हैं, पोटाशियम उससे बनता है, जो कि हमारे पौधों के लिए अच्छा होता है दोस्तों। तो अगर पौधे चले भी जाएं वो अच्छे ही हैं, उसका कोई नुकसान नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे ही जैसे जैसे धूप लगती जाएगी, केंचुआ नीचे जाता रहेगा, तो आप इस बाई की तरह ऊपर ऊपर से ये vermicompost इकट्ठी कर सकते हो। तो हमारी vermicompost बहुत ही अच्छी बनी है, बिल्कुल ब्लैक गोल्ड आप देख रहे होंगे कि बिल्कुल काली हो चुकी है और केंचुआ नीचे जा चुका है। धूप लगने के बाद तकरीबन हमने सुबह पंजा लगाया था, तकरीबन आठ बजे पंजा लगाया था, तो और दस ग्यारह बजे तक केंचुआ नीचे चला गया था, तो हमने पहली परत उतारनी शुरू कर दी है दोस्तों। खाद उतार के हम दोस्तों एक पन्नी बिछा लेते हैं, जैसे वो हमने पीछे तिरपाल बिछाई हुई है, तो हम उस पर तिरपाल पे इसको इकट्ठा करते रहते हैं दोस्तों, ताकि मिट्टी कंकड़ ना इसमें आए। तो इस तिरपाल पे हम इसको इकट्ठा कर लेते हैं दोस्तों। तो धीरे धीरे जैसे जैसे धूप लगती जाती है, केंचुआ नीचे जाता रहता है, तो हम परत दर परत इस खाद को उतारते रहते हैं। तो ये हमारी टेम्परेरी लेबर है, हम लेबर से काम कराते हैं, डेली बेज पे कराते हैं, दिहाड़ी पे इनसे काम करवाते हैं दोस्तों। जब भी हमें बेड लगाने हो या खाद उतरवानी हो तो हम ये लेबर को बुला लेते हैं, जो कि हमारे पास आ जाते हैं। और ये हमारी एक तरह की पक्की लेबर ही है दोस्तों, जब भी हम फ़ोन करते हैं तो ये आ जाते हैं। तो ऐसे हम ये खाद इकट्ठी कर लेते हैं दोस्तों। इकट्ठी करने के बाद दोस्तों हम इनकी पैकिंग करते हैं, रिक्वायरमेंट जैसी जैसी होती है, पचास किलो, पच्चीस किलो, किलो, पाँच किलो की हम पैकिंग करते हैं। जैसे ये अभी पच्चीस किलो की हमारी एक ढाई टन का ऑर्डर था, तो हम ये पच्चीस किलो में दोस्तों तीन चार सौ ग्राम ज़्यादा खाद डालते हैं, ताकि अगर पड़ी भी रहे दस पंद्रह दिन तो उसमें वाष्पीकरण हो जाता है दोस्तों, मॉइस्चर उड़ जाता है, तो उसका वेट कम हो जाता है। तो इसलिए हम तीन चार सौ ग्राम इसमें खाद ज़्यादा डालते हैं पच्चीस किलो की पैकिंग में। तो दोस्तों ये हमारी पैकिंग चल रही है। तो ये हमारा ऑर्डर एक तकरीबन सौ कट्टों का था, ढाई टन का, तो हम उसकी तैयारी कर रहे हैं दोस्तों। तो हमारे खेत से ही बिक गई है दोस्तों ये हमारी खाद, क्योंकि खाद की क्वालिटी बहुत अच्छी थी। तो कस्टमर्स को क्वालिटी ही चाहिए और हम क्वालिटी के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते दोस्तों, क्योंकि हमारा एक उद्देश्य है कि फ्रॉम नेचर फॉर नेचर, यानी कि कुदरत से ही लेकर कुदरत के लिए काम करना। तो हमारी खाद दोस्तों तकरीबन पाँच छः टन के ज़्यादा निकली थी इस बार, तो वो सारी हमारे खेत से ही बिक चुकी है दोस्तों। तो अब अब जैसे आप दो देख रहे हैं दोस्तों, इसमें ये तकरीबन सारा नीचे केंचुआ ही रह गया, तो ये भाई साहब अब केंचुआ इकट्ठा कर रहे हैं। तो धीरे धीरे ये केंचुआ इकट्ठा कर रहा है, वो हो जाएगा। ये केंचुए को ये अब ढेरी लगा रहे हैं, साथ साथ में हम नया गोबर डाल देंगे दोस्तों। और वो हमारे पीछे नए बेड बन रहे हैं दोस्तों।
अगले लॉट के लिए। तो हमारे पास एडवांस ऑर्डर होते हैं दोस्तों इस खाद के लिए, क्योंकि हमारी क्वालिटी ए वन क्वालिटी है दोस्तों। तो अगर आपकी क्वालिटी अच्छी है तो आपकी खाद कहीं नहीं रुकेगी, बहुत ही अच्छे दामों पे बिक जाएगी। और ये हमारे दूसरे बेडों को भी पंजा लग रहा है, यहाँ से भी हमने खाद उतारनी है दोस्तों। और साथ ही साथ वो पीछे हमारे नए बेड तैयार हो रहे हैं गोबर के साथ। तो ये हमारी पैकिंग भी हो चुकी है दोस्तों। ऑर्डर हमारा सौ कट्टों का ये ऑर्डर था, तो हमने ये पैक कर दिए हैं दोस्तों। और साथ ही साथ नेक्स्ट लॉट के लिए हम अगले बेड बनाने शुरू कर रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों Vermicompost का बिजनेस बहुत अच्छा बिजनेस है। हमारी खाद बहुत, यानी कि ये देखिए गाड़ी यहीं पे आ चुकी है, तो हमने यहीं पे लोड करवा दी है गाड़ी में। तो ये ऐसे ही हमारी बिक जाती है, क्योंकि हमारी क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है दोस्तों। अगर आप क्वालिटी और क्वांटिटी को मेंटेन रखोगे तो आपको बेचने में कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों, शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपको <coughs> जानकारी मिलती रहे। तो ये अब हमारे नए बेड हैं जो दोस्तों, इनको भी हम केले के पत्ते से ढक रहे हैं ताकि इस इसमें भी खाद बढ़िया बने। हमने इसमें केंचुए छोड़ रखे हैं दोस्तों, और केलों के पत्तों से ढक के फिर इसको हम पानी लगाएंगे। दो महीने तक ये भी खाद बन के तैयार हो जाएगी।
तो दोस्तों ये सारा था प्रोसेस, खाद को कैसे उतारा जाए, उसको कैसे ढका जाए, उसको दोबारा कैसे बेड को प्रिपेयर किया जाए। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो कृपया करें लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइबर, ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।